Hello everyone, this is your Roshan भैया। सो वैसे बच्चे जो इस समय अभी क्लास टेंथ में हैं एंड नेक्स्ट ईयर 2025 में Cbse Board Exam देने वाले हैं, उन बच्चों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इस वीडियो में अभी मैं आप लोग को क्लास टेंथ मैथमेटिक्स का Blueprint देने जा रहा हूँ, यानी कि किस चैप्टर से कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। साथ ही साथ ये भी बता दूंगा कि कौन सा चैप्टर आपके लिए इजी रहेगा, जहां से मार्क्स लाना हमारे लिए आसान होता है, जहां से क्वेश्चन ज़्यादा घुमा फिरा के cbse आपको नहीं देती है। तो वीडियो को एंड तक देखना। और हाँ, अगर आप लोग को अदर सब्जेक्ट के भी इसी तरह से Blueprint चाहिए तो कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। आगे मैं आपके लिए अदर सब्जेक्ट का भी Blueprint आपको अच्छे से समझा दूंगा, ठीक है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मैथमेटिक्स का जो सबसे पहला चैप्टर आता है वो क्या है, रियल नंबर्स। अब ये जो चैप्टर है ना, ये बहुत ही आसान है, केवल एक से दो टॉपिक ही है और इसमें तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं ना जो हर साल छपा हुआ रहता है। तो हर चैप्टर की ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की हमारी एक वीडियो आएगी लिक्ड पेपर करके, आगे आने वाली है। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लेना। बस उन्हीं सारे क्वेश्चंस को करना, आपके बोर्ड परीक्षा में वही सब क्वेश्चंस आएंगे, जल्दी आएगी वीडियो, सारे चैप्टर की आएगी, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है। तो जो पहला चैप्टर आता है ना रियल नंबर्स, ये नंबर सिस्टम पहला यूनिट है नंबर सिस्टम, इसमें आता है। और इस चैप्टर से आपके एग्जामिनेशंस में छः मार्क्स का गारंटी जो है क्वेश्चंस आने वाला है। आप कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आगे इसके लिए वीडियो मैं बना के आपको दूंगा, ठीक है। जो दूंगा ना वही आपके पेपर में छपा हुआ आएगा। इसके बाद अगला जो चैप्टर है वो है पोलिनोमियल्स, फिर है linear equation in two variables, फिर है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस और फिर है अर्थमेटिक प्रोग्रेशंस। अब भाई देखो ऐसा है ना कि ये जो सारे चैप्टर्स है ना, ये चैप्टर टू थ्री फोर फाइव, ये सभी चैप्टर्स एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन यूनिट के अंदर आते हैं, ठीक है। अब इस सारे यूनिट से मिला के आपके परीक्षा में टोटल ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो हाँ, आप ऐसा उम्मीद रख सकते हो कि हर एक चैप्टर से आपके एग्जामिनेशंस में फाइव फाइव मार्क्स करके क्वेश्चन आएगा। इससे भी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, यहाँ से भी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, यहाँ से भी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और यहाँ से भी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। अब हो सकता है कि एक नंबर इसमें से कम आए, इसमें से एक नंबर बढ़ा के पूछ जा, पूछा जा सकता है, ऐसा भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। लेकिन इन सभी चैप्टर से मिला के ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन आपके परीक्षा में आएगा एंड ये सारे ही चैप्टर्स इजी है, बहुत ही इजी हैं। हाँ, बस यहाँ से ये दो चैप्टर से थोड़े से वर्ड प्रॉब्लम टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। यहाँ से एक वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चन आता है और यहाँ से एक वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चंस आता है। बाकी यहाँ से वर्ड प्रॉब्लम नहीं आएगा, यहाँ भी वर्ड प्रॉब्लम नहीं है। ये चैप्टर सारे ही ईजी हैं। यहाँ से ट्वेंटी मार्क्स लाना हमारे लिए बहुत ही ईजी रहता है। मतलब आप समझ सकते हो पासिंग होने के लिए आपको केवल चाहिए चौदह से पंद्रह नंबर और बीस नंबर का तो अलजेब्रिक जो एक्सप्रेशन यूनिट है उसी से हमें मिल जाएगा इन्हीं चारों चैप्टर से। तो अगर आप मैथमेटिक्स में अगर आपको डर लगता है ना तो कुछ मत करो, केवल ये पांच चैप्टर पढ़ के चल जाना, आप मैथमेटिक्स में गारंटी पास हो जाओगे। बाकी अगर 99% या पूरे 80 आउट ऑफ 80 मार्क्स अगर आपको चाहिए तो भाई इस Blueprint से पूरा तैयारी करना, सारे चैप्टर का भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो ये एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन यूनिट नंबर टू है जिससे 20 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। हाई पॉसिबिलिटी है कि सबसे पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन आएंगे। अगर ऐसा नहीं होता है तो हो सकता है एक या दो नंबर कहीं से कम दे देगा, कहीं से ज़्यादा दे देगा, ठीक है। इसके बाद अगला जो चैप्टर आता है वह है चैप्टर सिक्स ट्रायंगल्स। अब देखो ये जो ट्रायंगल है ना ये ज्योमेट्री के अंडर में आता है और ज्योमेट्री के अंदर अंडर में एक और चैप्टर आता है जो कि है सर्किल्स। अब हमारे किताब में क्या दिया हुआ है, मतलब हमारी जो सिलेबस Cbse ने दी है Blueprint वाली, उसमें क्या दी है कि जो आपकी ज्योमेट्री पोर्शन है मतलब ट्रायंगल और सर्किल्स, इन दोनों चैप्टर से मिला के टोटल 15 नंबर का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। अब ऐसा देखा जाता है कि ट्रायंगल से ना कम मार्क्स से क्वेश्चन आते हैं, सर्किल से ज़्यादा मार्क्स से क्वेश्चन आते हैं, इसमें क्वेश्चन भी ज़्यादा पूछा जाता है। तो ट्रायंगल से सेवन मार्क्स का क्वेश्चन गारंटी आने वाला है और सर्किल से एट मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। अब हो सकता है किसी सेट में ऐसा भी हो जाए कि ट्रायंगल से एट नंबर का दे दे, सर्किल से सेवन मार्क्स का दे दे। बाकी ऐसा कभी नहीं होगा इसमें से छः मार्क का क्वेश्चन दे, इसमें से नाइन मार्क्स का क्वेश्चन दे दे, इतना डिफरेंस नहीं होता। एक नंबर या तो इसमें कम देगा या तो एक नंबर इसमें कम पूछा जाता है, ठीक है। बाकी दोनों से मिला के फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन आता है। अब इन दोनों में क्या एक एक थ्योरम है जो गारंटी आपके परीक्षा में भी पूछा जाता है। कौन सा थ्योरम है, कौन सा आएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे, आगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो आएगी, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो ज्योमेट्री पोर्शन से 15 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, ट्रायंगल से 7 मार्क्स का, सर्किल से 8 मार्क्स का, अपने किताब में नोट डाउन कर लेना। इसके बाद अगला यूनिट आता, आता है जो कि है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। अब भाई देखो ये जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है ना, इसमें से एग्जामिनेशंस में कंफर्म सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और ये भी इजी चैप्टर की गिनती में आता है। क्यों सर? क्योंकि इसमें केवल दो फॉर्मूला है, एक तो हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला आता है और एक आता है सेक्शन फॉर्मूला। हालांकि एक फॉर्मूला और है मिड पॉइंट फॉर्मूला, जो कि सेक्शन फॉर्मूला में भी आप उसको शामिल कर सकते हो। केवल दो फॉर्मूला से ही ये इस चैप्टर जो है आपका कंप्लीट हो जाता है। तो इजी चैप्टर की गिनती में आता है, छः मार्क्स यहाँ से आप इजीली ऑब्टेंड कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद अगला जो यूनिट आता है वो है ट्रिग्नोमेट्री, और ट्रिग्नोमेट्री में हमारे दो चैप्टर हैं, एक है इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री एंड दूसरा है सम एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, जो कि ये हाइट एंड डिस्टेंस वाले इसमें क्वेश्चंस रहेंगे। आप देखो इसमें से क्या होता है, इसमें से छः मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और इसमें से छः मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, क्योंकि बारह मार्क्स का क्वेश्चन है। अब ऐसा पॉसिबिलिटी हो सकता है कि इसमें से सात मार्क्स का दे दे, इसमें से इसमें से आपका पाँच मार्क्स का दे दे, या तो इसमें से सात मार्क्स का दे दे, इसमें से पाँच मार्क्स का दे दे। बट हाई चांसेस रहता है कि छः छः नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री से छः मार्क्स का और सम एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री से यानी हाइट एंड डिस्टेंस से छः मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, मतलब कि ट्रिग्नोमेट्री वाले पोर्शन से हमारे ट्वेल्व मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं। हालांकि इसमें से कुछ क्वेश्चंस ईजी भी रहते हैं परीक्षा में, कुछ क्वेश्चंस हार्ड भी रहते हैं। तो इसको हम कह सकते हैं ये हार्ड चैप्टर की गिनती में आता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ना ट्रिग्नोमेट्री हार्ड लगता है। तो अगर अगर हार्ड लगता है तो भाई छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हार्ड लग रहा है तो और ईजी लग रहा है तो यार बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अच्छे से इसकी तैयारी कर लेना, क्योंकि बारह मार्क्स के यार क्वेश्चन आपके इसमें पूछने वाले हैं Cbse वाले। ठीक है, चलो ये तो हमने आपको शुरू में ही बता दिया, ये तो आपका बता दिया हमने कि ज्योमेट्री वाला पोर्शन है। अब अगला जो चैप्टर आता है वह है एरियाज रिलेटेड टू सर्किल। अब ये जो भाई जो चैप्टर है ना, ये मेंसुरेशन के अंडर में आता है। और मेंसुरेशन से मैं आप लोग को बता दूं, ये दो चैप्टर आते हैं, एक surface areas and volumes and एक जो आता है वो आपका है आता है areas related to circle. And mensuration से टोटल टेन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। अब टेन मार्क्स में कैसे आएंगे सर, तो इससे आप मान के चलो फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम से पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। ठीक है, मतलब ज़्यादा क्वेश्चन आता नहीं है, एक क्वेश्चन बहुत शॉर्ट में रहता है और एक क्वेश्चन थोड़ा सा लॉन्ग में रहता है, मतलब थ्री मार्क्स में या तो फाइव मार्क्स में डायरेक्टली एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, शॉर्ट में इसमें से पूछता भी नहीं है। ठीक है, इसके बाद अगला जो यूनिट आता है वो है स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी एंड इसमें से टोटल इलेवन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। एंड इसमें हाई हाई पॉसिबिलिटी ऐसा देखा जाता है कि इसमें से स्टैटिस्टिक्स से छः मार्क्स का क्वेश्चन आता है एंड प्रोबेबिलिटी से पाँच मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यही आपकी Blueprint है। ये दोनों चैप्टर आपका इजी चैप्टर की गिनती में आता है, ये आपका हार्ड चैप्टर की गिनती में आता है। अगर इतना आपको समझ में आ गया है, अगर ये Blueprint आपको समझ में आ गई है, तब आप आराम से एग्जामिनेशंस की तैयारी कर लो। इसी के अनुसार आपके परीक्षा में क्वेश्चंस बटे हुए रहेंगे। बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस आगे आएगी, चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे तो आपको मिल जाएगी। बेल बटन को भी दबा के रहना ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ ना तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। हाँ, और साइंस का भी वीडियो मैथमेटिक्स के जैसा ही चाहिए Blueprint का, कमेंट करना, मैं आपको ज़रूर दूंगा। ठीक है, thank you, bye bye.